Odisha, India के Balasore जिले में अंधेरा छा गया। ये एक आम शुक्रवार की शाम थी, 2 जून। आने वाले मानसून के वादे के साथ हवा भारी थी। किसी को नहीं पता था कि ये रात अकल्पनीय डरावनी की तस्वीर बन जाएगी। शाम के करीब 7 बजे Coromandel Express, जीवन से भरी एक पैसेंजर ट्रेन, अपने गंतव्य की ओर बढ़ रही थी। परिवार रियूनियन के सपने देख रहे थे। विद्यार्थी घर जाने के लिए तरस रहे थे। उन्हें नहीं पता था कि भाग्य ने उनके लिए एक क्रूर मोड़ रखा है। फिर एक ओग्लुशाइटलनी गर्जन ने रात को चीर दिया। धातु धातु से टकराई। Coromandel Express के पटरी से उतरते ही धरती कांप गई। इसकी गाड़ियां विनाश के एक भयानक दृश्य में बदल गईं। ये बुरा सपना की शुरुआत थी। एक और ट्रेन यशवंतपुर Howrah Superfast मलबे से टकरा गई, जिससे अराजकता और तबाही और बढ़ गई। एक तीसरी ट्रेन, एक मालगाड़ी भी घातक हाथापाई में फंस गई। रात चीखों की सिम्फनी बन गई। हवा में लोहे और मौत की गंध थी। जैसे ही सुबह हुई, त्रासदी का असली पैमाना भयावह रूप से स्पष्ट हो गया। बचाव दल, उनके चेहरे उदास, मलबे से गुजर रहे थे। हवा में मौत की गंध थी। टेढ़ी हुई धातु, टूटा हुआ शीशा और निजी सामान कन्फेटी की तरह बिखरे हुए थे, बेरहमी से बाधित जीवन के अवशेष। निराशा के बीच बचे रहने की कहानियां उभरने लगीं। मलबे के ढेर के नीचे फंसी एक युवती ने बचाव दल को अपने स्थान पर मार्गदर्शन करने के लिए अपने मोबाइल फोन का इस्तेमाल किया। ट्रेन से फेंके गए छात्रों का एक समूह चमत्कारिक रूप से केवल मामूली चोटों के साथ बच गया। बचे रहने की हर कहानी भारी निराशा के बीच आशा की किरण थी। मलबे से फुसफुसाई ये कहानियां लचीलापन और पूरी तरह से तबाही दोनों की तस्वीर पेश करती हैं। वे अकल्पनीय त्रासदी के सामने भी मानवीय भावना की ताकत का प्रमाण थीं। दुर्घटना के बाद स्टील का एक उलझा हुआ जाल और अनुत्तरित प्रश्न छोड़ दिए। सैकड़ों यात्रियों को लेकर जा रही एक आधुनिक ट्रेन इतने विनाशकारी परिणामों के साथ कैसे पटरी से उतर सकती है? क्या ये मानवीय भूल थी, तकनीकी खराबी या कुछ और भयंकर? विशेषज्ञ घटनास्थल पर पहुंचे। उनके चेहरे चिंता से भरे हुए थे। उन्होंने सुराग की तलाश में मलबे की बारीकी से जांच की। शुरुआती जांच में एक संभावित signaling विफलता की ओर इशारा किया गया, एक दुखद गलत संचार जिसने Coromandel Express को आपदा की ओर धकेल दिया। सिग्नल का जटिल नृत्य, जिसे अपने रास्तों पर ट्रेनों को सुरक्षित रूप से मार्गदर्शन करने के लिए डिजाइन किया गया था, ऐसा लगता था कि बुरी तरह से गलत हो गया है, लेकिन कुछ विशेषज्ञों ने अन्य संभावनाओं के बारे में फुसफुसाया। क्या तोड़फोड़ एक कारक हो सकती है? दुर्घटना का विशाल पैमाना, कई ट्रेनों की भागीदारी ने अटकलों को हवा दी। गलत काम की फुसफुसाहट घूमने लगी। त्रासदी में रहस्य की एक बेचैन करने वाली परत जुड़ गई।
जैसे जैसे जांचकर्ता मलबे में गहराई से उतरे, उन्होंने कई विसंगतियों को उजागर किया। कुछ गवाहों ने पटरी से उतरने से ठीक पहले एक धमाका सुना था। दूसरों ने अचानक झटके की बात कही, मानो ट्रेन को हिंसक रूप से रास्ते से हटा दिया गया हो। ये बातें, हालांकि किस्से के रूप में, signaling त्रुटि के शुरुआती स्पष्टीकरण पर संदेह की छाया डालती हैं। क्या खेल में कोई अनदेखा हाथ था? जानबूझकर तोड़फोड़ की कार्रवाई जिसका उद्देश्य अधिकतम विनाश करना था। संभावना, हालांकि बेचैन करने वाली, को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता था। जांच ने एक नया मोड़ लिया, गलत खेल की संभावना पर ध्यान केंद्रित किया। दांव ऊंचे थे, निहितार्थ दूरगामी थे। अगर तोड़फोड़ वास्तव में कारण था, तो ये एक भयावह साजिश की ओर इशारा करेगा, आतंक का एक जानबूझकर किया गया कार्य। त्रासदी का भावनात्मक नुकसान अथाह था। परिवार टूट गए, पलक झपकते ही जान चली गई। दुर्घटना स्थल के आसपास की हवा में अपनों को खोने वालों का दुख भरा हुआ था। घायलों से अस्पताल भर गए। उनके शरीर पर आपदा के शारीरिक और भावनात्मक निशान थे। निराशा के बीच बचे हुए लोगों की आवाजें उठीं, हर एक मानवीय भावना के लचीलेपन का प्रमाण थी। मलबे से निकाले गए एक युवक ने जीवित रहने के लिए अपने हताश संघर्ष के बारे में बताया। एक मां ने अपने घायल बच्चे को गोद में लिए हुए उन घातक क्षणों के आतंक को बताया। उनकी कहानियां मार्मिक और हृदय विदारक त्रासदी की मानवीय कीमत की एक झलक पेश करती है। रसातल से ये आवाजें दर्द और हानि से भरी हुई जीवन की नाजुकता की एक कठोर याद आयनरी के रूप में काम करती हैं। उन्होंने न केवल प्रत्यक्ष रूप से शामिल लोगों पर बल्कि पूरे देश पर दुर्घटना के गहन प्रभाव को रेखांकित किया। ओडिशा ट्रेन दुर्घटना अकल्पनीय अनुपात की एक त्रासदी राष्ट्रीय मानस पर एक अमिट छाप छोड़ गई। मंगल ग्रहों की दृष्टि, हानि और अस्तित्व की हृदय विदारक कहानियां देश की सामूहिक स्मृति में नक्काशीदार बन गईं। दुर्घटना ने मानव जीवन की भेद्यता, व्यवस्था और अराजकता के बीच अनिश्चित संतुलन की क्रूर याद दिला दी। त्रासदी के मद्देनजर राष्ट्र दुख और एकजुटता में एकजुट हो गया। जीवन के सभी क्षेत्रों के लोग पीड़ितों और उनके परिवारों को समर्थन देने के लिए आगे आए। रक्तदान अभियान आयोजित किए गए, राहत कोष स्थापित किए गए और स्वयंसेवक प्रभावित क्षेत्रों में डाले गए, मदद करने के लिए उत्सुक। लेकिन जैसे ही राष्ट्र एक साथ आया, त्रासदी के निशान गहरे चलते रहे। अपनों का खोना, बचे लोगों का आघात, दुर्घटना के कारण के बारे में लगातार सवाल सभी उपचार के रास्ते पर एक लंबी छाया डालते हैं। पूरी जांच के सरकार के आश्वासन के बावजूद signaling त्रुटि के आधिकारिक स्पष्टीकरण पर संदेह की छाया बनी रही। अफवाहें और षड्यंत्र के सिद्धांत घूमते रहे, जो आपदा के पैमाने और निश्चित जवाबों की कमी से प्रेरित थे। कुछ ने अधिक जटिल साजिश के सबूत के रूप में कई ट्रेनों की भागीदारी की ओर इशारा किया। दूसरों ने राजनीतिक प्रेरणाओं के बारे में फुसफुसाया, क्षेत्र को अस्थिर करने के जानबूझकर प्रयास के बारे में।
जांच में पारदर्शिता की कमी ने केवल इन संदेहों को हवा दी। ब्लैक बॉक्स रिकॉर्डिंग सहित सबूत के प्रमुख टुकड़े रहस्य में छाए रहे। राष्ट्रीय सुरक्षा चिंताओं का हवाला देते हुए जानकारी साझा करने के लिए सरकार की अनिच्छा ने जनता की चिंता को कम करने के लिए कुछ नहीं किया। संदेह की छाया अनुत्तरित प्रश्नों और पारदर्शिता की कथित कमी द्वारा डाली गई। अपने नागरिकों की सुरक्षा सुनिश्चित करने की सरकार की क्षमता में जनता के विश्वास को कमजोर करने की धमकी दी। ओडिशा ट्रेन दुर्घटना राष्ट्र की स्मृति में अकल्पनीय डर की रात के रूप में नक्काशीदार दुख, लचीलापन और अनुत्तरित प्रश्नों की विरासत पीछे छोड़ गई। त्रासदी ने जीवन की नाजुकता, सतर्कता के महत्व और भविष्य में ऐसी विनाशकारी घटनाओं को रोकने के लिए मजबूत सुरक्षा उपायों की आवश्यकता की एक कठोर यादगिरी के रूप में कार्य किया। जैसे ही राष्ट्र धीरे धीरे ठीक होने लगा, जवाबों की तलाश जारी रही। सच्चाई की तलाश जवाबदेही के लिए सर्वोपरि हो गई। पीड़ितों के परिवार, बचे हुए लोग और पूरा राष्ट्र एक पूरी और पारदर्शी जांच का हकदार था, एक जो न केवल दुर्घटना के मूल कारण का पता लगाएगा, बल्कि अपने कार्यों के लिए जिम्मेदार लोगों को जवाबदेह भी ठहराएगा। ओडिशा ट्रेन दुर्घटना इतिहास के इतिहास में हमेशा के लिए नक्काशीदार एक त्रासदी, लापरवाही की मानवीय लागत, जवाबदेही के महत्व और आपदा की राख के बीच सच्चाई की स्थायी खोज की एक गंभीर याद दिलाता है।